हेलो बच्चों, let's do the question. The question is the perimeter of triangle formed by the point 0 B C. तो बच्चों सबसे पहले तो आपको एक्स वाई एक्सिस को प्लॉट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर हम लेते हैं, यहाँ पर है, ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस, ये दो लाइन जहाँ पर इंटरसेक्ट करती है वो है बिल्कुल ये बीच वाला पॉइंट, और इसे बोलते हैं ओरिजिन, और इसको ओ से डिनोट करते हैं, ठीक है, ओके। और इसके कोऑर्डिनेट्स होते हैं जीरो कॉमा जीरो, ठीक है भाई। अब वन कॉमा जीरो कहाँ होगा? वन कॉमा जीरो का मतलब क्या है? देखो किसी भी पॉइंट को प्लॉट कैसे करते हैं, प्लॉट करने का बड़ा आसान तरीका है। रेफरेंस पॉइंट पे जाके खड़े हो जाओ पहले। रेफरेंस पॉइंट कौन सा है? ओरिजिन। तो पहले यहाँ ओरिजिन पे जाके खड़े हो जाओ। हमें बी पॉइंट को प्लॉट करना है, तो मैं प्लॉट करने का एक बड़ा आसान तरीका आपको समझा रहा हूं। बी पॉइंट को प्लॉट कैसे करते हैं? ओरिजिन पर पहले खड़े हो जाओ, शुरुआत करो ओरिजिन से। अब देखो बी पॉइंट में एक्स कितना है, वन, एक्स कोऑर्डिनेट है वन, तो एक्स की दिशा में वन चल लो। मान लो यहां पर वन है तो वन तक चल लो भाई। अब ये देखो y कितना है, b कोऑर्डिनेट का y कोऑर्डिनेट कितना है, जीरो, मतलब y में तो कुछ चलना ही नहीं है, मतलब परपेंडिकुलर है ये, y में तो कुछ चलना ही नहीं है। पहले आप चलो x जितना है उतना वन डिस्टेंस x डायरेक्शन में, और y डायरेक्शन में कुछ नहीं चलना। तो ये वाला पॉइंट आ गया b पॉइंट, इसके कोऑर्डिनेट है वन कोमा जीरो। समझे मैंने क्या किया? अब C को प्लॉट करते हैं तो वापस से ओरिजिन पे खड़े हो जाओ और ये देखो x में कितना चलना है। x में तो जीरो है, C पॉइंट में x कोऑर्डिनेट जीरो दिखा रखा है, तो इसलिए x में तो कुछ नहीं चलना। Y में कितना चलना है, वन डिस्टेंस, मतलब प्लस वन, यानी ऊपर की साइड है, यहां पे मान लो यहां पर है प्लस वन, तो ये है वन, जीरो कॉमा वन इसके है कोऑर्डिनेट, ठीक है। अब हमें ये बोला है एक ट्रायंगल, ये सी पॉइंट है, एक ट्रायंगल बन रहा है ओ बी सी को मिलाकर, तो ये है वो ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल। इस ट्रायंगल का पेरीमीटर बताना है, क्या बताना है? पेरीमीटर। तो पेरीमीटर कैसे बताएंगे, क्या होता है पेरीमीटर? अरे ट्रायंगल में कितनी साइड्स होती हैं? तीन, तो तीनों साइड का एडिशन कर दो, तीनों साइड का सम कर दो, वही है पेरीमीटर। पेरीमीटर क्या हो गया फिर? O B plus B C plus O C, simple है। अब यहां पर ये देखो भाई ओ बी कितना है, ओ से लेके बी तक जो डिस्टेंस है ओ बी, वो कितना नजर आ रहा है आपको? वन। समझ आया ना? मतलब ये चीज तो वन है, एक्स में देखो ना कहां पर है, अरे वाई एक्सिस से कितना दूर है ये पॉइंट, वही तो एक्स कोऑर्डिनेट है। ये बी पॉइंट वाई एक्सिस से जितना दूर है वही डिस्टेंस है ओ बी और वही है एक्स कोऑर्डिनेट तो वन हो गया। अच्छा ओ सी कितना है? ओ सी ओ से लेके सी तक का डिस्टेंस वो भी वन है, समझ आ रहा होगा आपको, ठीक है। अब बी सी कितना है? अब ये बी सी कैसे बताएँ भाई? ओबीसी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये बीच में बन रहा है 90 डिग्री, तो ओबीसी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो हम कौन सी थ्योरम लगा सकते हैं? मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ये है ओ, ये है बी, ये है सी, तो it is a right angle triangle. ये है वन और ये भी है वन, तो यहां पर हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर सकते हैं। बच्चों राइट एंगल ट्रायंगल में अगर दो साइड हमें गिवन है तो तीसरी साइड आप फाइंड आउट कर सकते हो पाइथागोरस थ्योरम से। तो using Pythagoras theorem, using PT short में पाइथागोरस थ्योरम, क्या लिखेंगे? बीसी का स्क्वायर, बीसी क्या है? टेढ़ी सी लाइन, ये जो टेढ़ी सी लाइन है ये बीसी है, इसे बोलते हैं hypotenuse, is equal to base का स्क्वायर। बेस क्या है? वन है ना, जो नीचे है ये बेस है, और परपेंडिकुलर है जो ये खड़ी हुई लाइन है ओ सी, ये परपेंडिकुलर है, ये भी वन है, ठीक है। ये होता है, तो ये हो गया टू, ये हो गया बी सी का स्क्वायर, तो यहाँ पे रूट आ गया। समझ आ रहा है रूट क्यों आया? कोई भी कंफ्यूजन तो नहीं है, बताइए। तो रूट टू आ गया है, ठीक है। तो यहां पर, यहां पर जो हमारा आंसर होगा ओबी की वैल्यू, देखो पेरीमीटर बताना है हमें, तो, तो पेरीमीटर में ओबी है वन, बीसी है रूट टू, ओसी है कितना? ओसी भी है वन, तो ये हो गया two plus root two, two plus root two is the final answer. ये है D option. Hope you got the point. Thank you very much.